दोस्तों, साल 2024 की पहली बड़ी पूर्णिमा पौष पूर्णिमा धन की देवी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से 25 जनवरी 2024 दिन गुरुवार को दिखेगा। पौष पूर्णिमा का चांद 12 राशियों में से इन चार राशि वालों की लगेगी लॉटरी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, धन की देवी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरे 90 सालों के बाद 25 जनवरी दिन गुरुवार को पौष पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग, महालक्ष्मी योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, लक्ष्मी नारायण योग, अमृत सिद्धि योग और राजयोग में 12 राशियों में से इन चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। इन चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। अब इन चार राशि वालों को इस दिन यानी पौष पूर्णिमा के दिन करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से कोई नहीं रोक सकता। इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से पौष पूर्णिमा के दिन यानी कि 25 जनवरी को आपको बता दें, खुद धन की देवी माता लक्ष्मी अब इन चार राशि वालों के घर पधार रही हैं। साल 2024 की पहली पूर्णिमा के दिन यानी कि पौष पूर्णिमा के दिन, जिससे इन चार राशि वालों के जीवन के समस्त दुख दर्द संकट कष्ट हैं वे दूर होने वाले हैं। और अब इन चार राशि वालों के जीवन में माता लक्ष्मी की कृपा से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, वे चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी हैं जिनकी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 की पहली पूर्णिमा यानी कि 25 जनवरी के दिन पौष पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, लक्ष्मी नारायण योग, अमृत सिद्धि योग और राजयोग में लॉटरी लगने वाली है, करोड़पति बनने वाली है, धन से मालामाल बनने वाली है। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में विस्तार पूर्वक बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि इन चार राशि वालों के लिए वीडियो वरदान साबित होने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो साबित होने वाली है, इसलिए समय निकालकर वीडियो को पूरा देखें। जी हां दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माता लक्ष्मी अवश्य लिख दें, जिससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। माता लक्ष्मी की कृपा आप और आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू पंचांग के अनुसार पौष माह में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को पौष पूर्णिमा कहा जाता है। हिंदू धर्म और भारतीय जनजीवन में पूर्णिमा तिथि का बड़ा महत्व है।
पूर्णिमा की तिथि चंद्रमा को प्रिय होती है और इस दिन चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में होता है, पूर्ण कलाओं से परिपूर्ण होता है। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा हिंदू धर्म ग्रंथों में पौष पूर्णिमा के दिन स्नान, दान और भगवान सूर्यदेव को अर्घ देने का विशेष महत्व बताया गया है। ऐसा कहा जाता है कि पौष माह के समय में किए जाने वाले धार्मिक कर्मकांड की पूर्णता पूर्णिमा पर स्नान करने से सार्थक होती है। पौष पूर्णिमा के दिन काशी, प्रयागराज और हरिद्वार में गंगा स्नान का बड़ा महत्व होता है। दोस्तों, यदि किसी पवित्र नदी में इस दिन स्नान करने जाना संभव ना हो तो घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगा जल की कुछ बूंदें डालकर घर पर ही स्नान करें और स्नान करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से आपको पवित्र नदी में स्नान के बराबर फल प्राप्त होगा। आपको बता दें, पौष पूर्णिमा पर स्नान, दान, जप और व्रत करने से व्यक्ति को पुण्य की प्राप्ति होती है और मोक्ष मिलता है। इस दिन भगवान सूर्यदेव की आराधना का भी विशेष महत्व है। आपको बता, पौष पूर्णिमा के दिन प्रातःकाल जल्दी उठे, सूर्योदय से पूर्व उठे और संभव हो सके तो इस दिन व्रत का संकल्प जरूर ले। पवित्र नदी में स्नान करें किसी कुंड में, और स्नान करने से पूर्व सबसे पहले आपको वरुण देव को प्रणाम करना है और स्नान के पश्चात भगवान सूर्यदेव के मंत्रों का उच्चारण करते हुए एक लोटा जल भगवान सूर्यदेव को जरूर दे। भगवान सूर्यदेव को अर्घ जरूर दे। आप पूष पूर्णिमा के दिन नान आदि से निर्वत होकर भगवान विष्णु जी और धन की देवी माता लक्ष्मी की विधि विधान से आपको इस दिन पूजा जरूर करनी चाहिए। उन्हें निवेद्य अर्पित करें। किसी जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा दे। आप दान में तिल, गुड़, कंबल और इन्हें वस्त्र विशेष रूप से देने चाहिए। अन्न, धन, वस्त्र जो भी आपसे बने, अपनी श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार इस दिन दान जरूर करें। और आपको पौष पूर्णिमा के दिन छोटा सा उपाय जरूर कर लेना चाहिए पौष पूर्णिमा के दिन, क्योंकि आपको बता दें, पूर्णिमा के दिन आपको पीपल के पेड़ का यह उपाय जरूर करना चाहिए जो इस वीडियो में आपको बताएंगे। समस्त उपाय से आपको जो लाभ मिलेगा मात्र इस उपाय को करने से मिल जाएगा। कोई भी उपाय कर रहे ना करें, लेकिन इस उपाय को जरूर करें। क्या करना है पौष पूर्णिमा के दिन? शाम के समय एक आटे का बना हुआ चौमुखी दीपक, उसमें थोड़ा सरसों का तेल डालकर लाल वाले कलावे की बाती लगाकर चौमुख दीपक आटे का बना हुआ सरसों के तेल का आपको पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है। संध्या काल के समय, शाम के समय, पौष पूर्णिमा के दिन, और इसके बाद उस दीपक को पेड़ की जड़ में इस प्रकार रखें कि उस पीपल के पेड़ की परिक्रमा भी आप कर लें। 108 बार, कम से कम 21 बार भी कर सकते हैं, लेकिन 21 बार तो आपको जरूर करनी है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। परिक्रमा करते समय अपनी मनोकामना मांग ले। दोस्तों, आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। कोई भी उपाय करो या ना करो, लेकिन इस उपाय को जरूर कर लेना, शत प्रतिशत लाभ आपको मिलना ही मिलना है। paush purnima के दिन इस उपाय को करेंगे तो स्वयं भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी समस्त मनोकामना आपकी पूर्ण कर देंगी और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं। ऐसा वरदान आपको हाथों हाथों मिल जाएगा। इतने दुर्लभ संयोग में है इस बार paush purnima, इस उपाय को जरूर करें। भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में अन्न धन के भंडार भरे रहेंगे, सात पीढ़ियों तक यह समझ ले। जी हां दोस्तों, सदैव कृपा बरसेगी। और दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि माता लक्ष्मी की असीम कृपा से 25 जनवरी 2024 दिन गुरुवार को बन रहे महालक्ष्मी योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, लक्ष्मी नारायण योग, अमृत सिद्धि योग और राज योग में 12 राशियों में से चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी अब नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से paush purnima के दिन यानी कि 25 जनवरी को। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन कौन सी वे चार खुशनशी और भाग्यशाली राशियां हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, माता लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। सनातन धर्म के शास्त्र और पुराणों में वर्णित है कि यदि किसी पर धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित हैं कि माता लक्ष्मी का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी माता लक्ष्मी एक जगह टिक कर नहीं रह पाती। यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन संबंधी उतार चढ़ाव हमेशा आते ही रहते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं, जिससे मां खुश होकर व्यक्ति को मालामाल बनाती है। जी हां दोस्तों, आज के समय में इंसान को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है। इसके अतिरिक्त मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं। इसलिए मनुष्य हमेशा से ही भविष्य को लेकर काफी उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार अब विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसमें माता लक्ष्मी अब 12 राशियों में से चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई हैं और इन पर अपनी कृपा बरसाने वाली हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसा कि हमने बताया है कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियां लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है।
इसी क्रम में इस बार के महासंयोग से माता लक्ष्मी इन चार राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई हैं। यूं कहे कि इन चार राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। जी हां दोस्तों, ऐसा संयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है जिसमें माता लक्ष्मी स्वयं चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। जी हां दोस्तों, अब इन चार राशि वालों के जीवन में माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। जी हां दोस्तों, जिन चार राशियों पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है, उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि है, कन्या राशि। जी हां दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आप लोगों के जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है। जी हां दोस्तों, आपके लिए अब समय अत्यंत शुभ रहने वाला है और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आप बहुत अधिक धन लाभ प्राप्त करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, धन संबंधित अनेकों प्रकार के लाभ आपको अब प्राप्त होने वाले हैं। धन प्राप्ति के अनेकों अवसर कन्या राशि वालों अब आपको माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। माता लक्ष्मी स्वयं आपके घर पधार रही हैं और आपकी झोली अब खुशियों से भरने वाली है। जी हां दोस्तों, आप हर कठिनाइयों का सामना कर सकेंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय बनेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। कन्या राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में खुशियों का भंडार आने वाला है। आपका जीवन अब माता लक्ष्मी खुशियों से भरने वाली है। आपके जीवन में अब आपको अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होंगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है मेष राशि। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि आपकी कुंडली में जबरदस्त महालक्ष्मी योग बन रहा है। यह संयोग कभी-कभी ही बनता है। जी हां दोस्तों, जिसके कारण आपको लिए माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से समय अब बहुत ही उत्तम रहने वाला है। जी हां दोस्तों, आप जल्दी ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा को ही बदल कर रख देगा। जी हां दोस्तों, अब आपके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहेगी। आपकी किस्मत में अब माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों, आप व्यापार में देखेंगे कि आपको व्यापार में लाभ मिलने वाला है।
जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दोगुना रात चौगुना तरक्की करेगा। आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं या नौकरी की तलाश में हैं उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी, उन्हें मनचाही नौकरी मिलेगी। और साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन या वेतन वृद्धि के भी योग हैं। मेष राशि वालों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनको माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से संतान प्राप्ति का भी सुख मिलने वाला है, कहना गलत नहीं होगा। माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों, अब आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। माता लक्ष्मी स्वयं आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है कुंभ राशि। जी हां दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी अब आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। आपके ऊपर माता लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा बन रही है, जिसकी वजह से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी और पैसा बढ़ेगा, अधिक धन लाभ अब आपको होने वाला है। कुंभ राशि वालों, आप कोई जल्द ही नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांति बनी रहेगी। और आपको बता दें कुंभ राशि वालों, जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा मिलने वाला है। उनका व्यापार दिन दो गुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वह सपना इनका जल्द ही पूरा होगा। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य अब बहुत आसान तरीके से पूर्ण होने वाले हैं। जो कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वह कार्य आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको हर जगह से अब कुंभ राशि वालों लाभ ही लाभ मिलने वाला है। माता लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा आपके ऊपर बन रही है। यूं कहे कि आपकी जल्द ही अब लॉटरी लगने वाली है। कुंभ राशि वालों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ प्राप्ति के योग हैं और आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला वाला है, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जानने से पहले अगर आपने अभी तक द वास्तुशास्त्र चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे कि ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर मिलती रहे। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है तोला राशि। जी हां दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपको बहुत ज्यादा आर्थिक लाभ होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मेहनत का परिणाम अब आपके सामने आएगा। व्यवसाय में आपकी योग्यता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे। तुला राशि वालों, अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। जी हां दोस्तों, माता लक्ष्मी आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। जी हां दोस्तों, आपका व्यापार दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लक्ष्मी योग के कारण जबरदस्त कमाई के अब आपको अवसर मिलने वाले हैं। जो दोस्तों, अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ तुला राशि वालों अब आपको प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना इनकी अवश्य ही सफल होगी। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनको संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा तुला राशि वालों, अब माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको हर जगह से लाभ ही लाभ मिलेगा। नौकरी करने वालों को नौकरी में पदोन्नति और वेतन वृद्धि के योग्य हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मनचाही नौकरी प्राप्त होने वाली है। कहना गलत नहीं होगा तुला राशि वालों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होंगी और समय आपके लिए पूर्णतः अब पक्ष में रहेगा। जी हां दोस्तों, ये थी वे चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जो माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब धन से मालामाल होने वाली है। यूं कहे कि इन चार राशि वालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से इनके जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होंगी, जिससे इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय माता लक्ष्मी अवश्य लिखें।